हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा है आप सब अच्छे होंगे। इस बार आप सभी लोग बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन में हैं कि रक्षाबंधन किस दिन मनाया जाएगा, भाई बहन का यह त्यौहार किस दिन मनाया जाएगा। वैसे आप सभी जानते हैं कि पूर्णिमा के दिन ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया जाता है, लेकिन इस बार पूर्णिमा के दिन भद्रा पड़ रहा है। भद्रा काल में राखी नहीं बांधी जाती है। भद्रा काल को ज्योतिषों ने अशुभ बताया है और शास्त्रों में भी इसको अशुभ बताया गया है। तो रक्षाबंधन किस दिन मनाना चाहिए, आज हम आपको इसी की जानकारी देंगे। पूरा हम आपको बताएँगे कि रक्षाबंधन आप 11 को मनाएँगे या 12 को, आखिर रक्षाबंधन मनाना किस दिन सही होगा। 12 को सावन पूर्णिमा को पंचक योग लग रहा है। इसके अलावा सौभाग्य योग, अभिजीत योग भी शामिल है। तो इस साल रक्षाबंधन कब है? इस बार दो दिन की पूर्णिमा तिथि पड़ रही है। 11 को जो पूर्णिमा है उसमें पूरा दिन भद्रा नक्षत्र रहेगा और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भद्रा में कोई भी शुभ काम नहीं किया जाता है। इस लिहाज से 12 को ही रक्षाबंधन मनाना सही होगा। तीन पंचांगों के अनुसार इसमें श्री हनुमान पंचांग, हरिकेश पंचांग, महावीर पंचांग और अन्नपूर्णा पंचांग शामिल हैं। 11 अगस्त को सूर्योदय प्रातः पाँच बजकर तीस मिनट में हो रहा है। इस दिन पूर्णिमा का मान दिन में नौ बजकर पैंतीस मिनट पर है, लेकिन उसी समय यानी नौ बज के पैंतीस मिनट पर दिन में पूर्णिमा के साथ भद्रा का भी प्रारंभ हो रहा है। भद्रा का साया रात्रि आठ बज के पच्चीस मिनट तक है। बारह अगस्त को सुबह सूर्योदय पाँच बजकर इकतीस मिनट पर होगा और पूर्णिमा का मान सुबह सात बज के सत्रह मिनट तक है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस बार रक्षाबंधन के दिन दो शुभ योग बन रहे हैं। दरअसल इस दिन आयुष्मान और सौभाग्य योग का निर्माण हो रहा है। आयुष्मान योग दोपहर तीन बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। इसके बाद सौभाग्य योग शुरू हो जाएगा। सौभाग्य योग किसी भी शुभ कार्य के लिए मंगलकारी माना गया है, जबकि आयुष्मान योग के योग में किए गए कार्य लंबे समय के लिए फलदायी होते हैं। दोस्तों, धार्मिक मान्यता ऐसी भी है कि जब भी आप भाई को राखी बांधें तो उस समय भाई का मुंह पूरब दिशा की ओर और बहन का मुख पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए। राखी बांधने के लिए सबसे पहले अपने भाई के माथे पर रोली, चंदन और अक्षत का टीका लगाएं। इसके बाद भाई को घी के दीपक से आरती करें। उसके बाद राखी बांधकर उनका मुंह मीठा कराएं। इसके बाद अगर संभव हो तो सप्रेम भोजन के लिए आग्रह करें। दोस्तों, तो आप सभी ने जाना होगा कि रक्षाबंधन का सही समय क्या है, किस दिन राखी बांधनी है आपको। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है कि 12 तारीख को ही आप रक्षाबंधन मनाएं, क्योंकि इस दिन पूरा दिन पूर्णिमा है और शुभ योग भी है। दोस्तों, आशा है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को रक्षाबंधन की हार्दिक शुभकामनाएं।